अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे और खुश बाश होंगे। तो जी आज हमारे khana with Shabana के किचन में बनने जा रहा है मेमन कास की बहुत ही फ़ेमस डिश है Khausa. तो देखते हैं वो किस तरह से बनती है। सबसे पहले हमने लिया है ग्राइंडर का जग, उसमें हम उसमें हमने ऐड किया है एक कप दही, अदरक, लहसुन साबुत डाल दीजिएगा। फिर जी इसमें हम ऐड करेंगे एक कप बेसन। उसको ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे जी कड़ी पत्ता। फ्रेश हो सक फ्रेश हो तो भी बहुत अच्छा, वरना ये ड्राई भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके बाद जी हमने ऐड किया है आधा चाय का चम्मच ज़ीरा, आधा ही चाय का चम्मच इसमें जी हम ऐड कर कर देंगे हल्दी, पिसी हुई हल्दी का पाउडर, ठीक है। फिर इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चार से छः अदद साबुत हरी मिर्चें। और जी इसके बाद हम कोकोनट मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो ठीक है, नहीं हो तो कोई मसला नहीं है, बिना इसके भी बहुत अच्छी बन जाएगी। इसमें हमने पानी ऐड किया है और अब हम इसको कर लेंगे ग्राइंड। चलें भाई, वन टू थ्री, मशीन चल रही है। जब तक कि ये ग्राइंड हो रहा है अच्छे से, सारा बैटर इसका मिक्स हो रहा है। आप जाएं हमारे चैनल को करें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो जी देख सकते हैं कितना अच्छे से ये मिक्स हो रहा है, ब्लेंड हो रहा है। सारी जो साबुत चीज़ें थी वो सारी ब्लेंड हो जाएंगी। तो जी अब चलते हैं इसको बनाने की तरफ। कढ़ी क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लेती है तो सबसे पहले हम कढ़ी को ही चढ़ाएंगे ताकि ये थोड़ा देर तक के पके और अच्छे से पके। तो जी हमने लिया है एक पॉट, उसको उसके अंदर हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है। उसके बाद उसमें हमने ऐड किए हैं कड़ी पत्ता, ड्राई या जो फ्रेश हो वो दोनों चल सकता है। तो जी इसको करेंगे हल्का सा सौते, ठीक है। और जब तक कि ये हो रहा है सौते, हम थोड़ी सी आंच जो चूल्हे की फ्लेम है उसको हम थोड़ा सा कम कर लेंगे, क्योंकि हम जब इसमें कुछ ऐड कर रहे होंगे तो ऑयल डेफिनेटली गर्म होगा, वो उड़ के ना आ जाए। तो इसलिए जब हमने वो जो हमने कढ़ी का जो मिक्सचर पेस्ट जो बनाया था वो हमने इसके अंदर ऐड किया है और पानी इसके अंदर ऐड करेंगे। पानी आप एक जग भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसको जितना पकाएंगे उतना अच्छा होगा। ये बहुत टाइम भी इतना नहीं लेती है, सही है, लेकिन अच्छी पकेगी। पानी डाल के इसको हम करेंगे मिक्स अच्छे से। अभी देख सकते हैं आप लोग ये कितनी पतली है, ठीक है। तो अब हम इस तो जी अब हम इसकी स्पून रख देंगे साइड पे, दो मिनट इसको ऐसे ही पकने देंगे, ठीक है। तो अब जी दो मिनट हो गए हैं, उसके बाद हम इसके अंदर स्पून चलाएंगे, ठीक है। ऐसे इसको फिर से बहुत ज़ोर से हिलाएंगे <laughs> कढ़ी को। इसके बाद हम इसमें ऐड करने लगे हैं अपने स्पाइसेस, जो कि है सॉल्ट, जो कि होगा आपके जायके के मुताबिक, ठीक है। हमने दो खाने का चम्मच डाला है, ठीक है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आ, लाल पिसी हुई मिर्च, तो जी वो भी आपके जायके के मुताबिक होगी। हमने इसमें ऐड की है डेढ़ खाने का चम्मच और जी इसको अब हम अच्छे से करेंगे मिक्स। तो जी इसको अच्छे से हम करेंगे मिक्स और पहले दो मिनट इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे करते रहेंगे करते रहेंगे, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं लम्स कोई भी नहीं है, बहुत ही लाइक पतला सही अभी इसका बैटर है। अब हम इसको कवर कर देंगे लिड से, ठीक है, लेकिन पूरा ढक्कन नहीं ढकना है इसके ऊपर, इसको पार्शली ही ओपन रखना है और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको बस अब छोड़ दें, ठीक है। बस थोड़ा टाइम थोड़े थोड़े टाइम में उसको बस स्पून उसमें हिलाते रहना है, ठीक है। तो जी अब हम आ गए चिकन की तरफ। वैसे ये कीमा भी बन सकता है, बीफ का भी और चिकन का भी हो सकता है, बट मुझे चिकन की लाइक बोटियाँ वाला वो अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने वो बनाया था। तो जी सबसे पहले लिया था ऑयल, उसमें ऐड किया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, फिर उसमें ऐड की है अनियन जो रफली चॉप्ड है, चॉप्ड नहीं है, रफली कटी हुई है, ठीक है, पतले पतले स्लाइसेस में। अब इसको हम अच्छे से करेंगे शिक शिक शिक, ठीक है। इसमें आप स्पैचुला ये जो भी आपका स्पून होगा उसको आप ऐसे स्टिर करते रहेंगे ताकि ये जो हमारी प्याज है ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, ठीक है। तो जी जब तक कि ये पक रहा है आप हमें बताएं आप हमारी नेक्स्ट कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं, या जो भी आपको हमारा ये रेसिपी पसंद आ रही है नहीं आ रही है, आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो जी तो जी अब हमने इसमें ऐड की है हमारी चिकन जो कि हमने बहुत छोटे छोटे से क्यूब्स में कट की हुई थी। इसको हम अच्छे से पकाएंगे। चिकन जैसे कि आपको पता है जल्दी पक जाती है, तो प्याज भी हमारी सॉफ्ट हो गई है। इसके अंदर हमने चिकन भी अच्छे से चिकन का कलर चेंज करना है, ठीक है। चिकन का जैसे आप देख सकते हैं वाइट कलर में वो चेंज हो रही है और अब थोड़ी थोड़ी वो वाइट है और थोड़ी वो कच्ची ही है। तो इसी में अब हम ऐड कर देंगे अपने बाकी के इंग्रेडिएंट्स, जैसे कि हमने इसमें भी आधा कप दही डाला है। हमने बहुत ही रफ़ टमाटर को काटा हुआ है <laughs> वो हमने इसमें ऐड किया है। और इसके बाद हमने सॉल्ट इसमें ऐड किए जो कि है आपके बिल्कुल जायके के मुताबिक, ठीक है। उसके बाद जी हम इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई लाल मिर्च। मैंने दो खाने का चम्मच ही ऐड किया था, आप इसमें अपने जायके के मुताबिक ऐड कर सकते हैं, क्योंकि कड़ी होगी स्पगेटी बिल्कुल फीकी होती है, तो अपने ये जो चिकन में और बाकी जो चिकन में और कड़ी में ही थोड़ा स्पाइस और सॉल्ट ज़्यादा रखिएगा ताकि जब आप स्पगेटी के साथ मिक्स करके खाएं तो आपको टेस्ट अच्छा है। तो जी आप देख सकते हैं हमने मिक्स कर लिया है अच्छे से, इसका कलर भी चेंज हो गया है, अच्छे से हमने इसको मिक्स किया है। इसके अंदर हमने आधा गिलास पानी ऐड किया है और अब हम इसको ढक के रख देंगे इसकी लिड की मदद से। उससे पहले हमने इसमें हरी मिर्ची जो हमने छोटी छोटी चॉप करके इसमें कट की थी वो हम इसके हमने इसके अंदर ऐड की है और इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे चिकन को भी आराम से पकने के लिए छोड़ दिया। चिकन जल्दी तैयार हो जाएगी तो हम वापस अपनी कढ़ी की तरफ़ आए हैं। उसकी हमने लिड हटाई है। इसमें हमें, मुझे थोड़ी थिक लग रही थी, मैंने और इसमें पानी ऐड किया था, ठीक है? तो इसमें हमने स्पून स्तिर किया है, इसके बाद हम फिर से पार्शली इसका कैप वो कर देंगे रख देंगे। तो जी अब हम आ गए हैं स्पगेटी की तरफ़। स्पगेटी में हमने पानी को पहले पानी के अंदर एक चम्मच सॉल्ट ऐड करना है, उसको थोड़ा सा बॉयल होने देना है ल्यूकवार्म जब वो हो जाएगा उसके अंदर हमने स्पगेटी ऐड कर देनी है, ठीक है। तो स्पैगी बहुत ज़्यादा लंबी लंबी होती है तो उसको मैंने हाफ़ हाफ़ करके इसमें ऐड की थी, क्योंकि मुझे वही सही लगता है, बहुत ज़्यादा लंबी लंबी स्पगेटी इतनी अच्छी नहीं लगती है। बाकी जैसी आपको सही लगे आप लोग वैसे रख सकते हैं। तो जी वहाँ पे कढ़ी हमारी रेडी हो रही है, यहाँ पे चिकन रेडी हो गई है और जी स्पगेटी भी हो गई है, इसमें ये तीनों चीज़ें रेडी हो गई थी। अब चलेंगे इसकी असेंबलिंग की तरफ़। सबसे पहले हमने आपने प्ले, अपना प्लेटर लेना है, उसके अंदर अपना स्पगेटी ऐड करना है, उसके अंदर हमने अपनी कढ़ी जो बनाई है वो ऐड की है, फिर जो चिकन हमने बनाई थी वो हमने इसके अंदर ऐड की है। अब हम इसमें पापड़ी और जो स्पाइसी स्लिम्स जो मार्केट से अवेलेबल होते हैं हमने वो लेके इसके अंदर ऐड कर दिए हैं। थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए कोरिएंडर लीव्स को हमने चॉप करके इसके ऊपर असेंबल कर दिया है। तो, तो जी ये जितना दिखने में अच्छा लग रहा है ये उतना ही टेस्टी भी था। तो ये खाएँ, हमें ज़रूर बताएँ आपको कैसी लगी हमारी Khausa की easy recipe. So don't forget to like, share and subscribe to my channel. Hope you like it. अल्लाह हाफ़िज़, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।